यह खुपसूरत सा मसूरी भी हुए है अब अब बोडियार्ट कर रहा है अब दर्द कर रहा है अब करें लोग कैसा लग रहा है आप लोगों को ब्लॉग प्लीज बताए एंड आज गीन का सुरुवात किया हूं देरा दुन से मसूरी के लिए जाना है फिर से तो मैं पेट्र जी यो पुड़ा गृन गृन बना रख ए है पेटल पम को तो चलते है मसूरी के दरफ आप यह रोड का नाम क्या है अब आज शुदर्सम के साफ जाना हो तो शुदर्सम भाई रोड का नाम क्या था भूल गया यह है वह गडिकेंट रूप कौंसा गडिकेंट कि देरादुन में देखें मॉर्निंग से ही ट्रैफिक स्टार्ट हो जाता है कि अग्याइज कि तीन चार दिनों से ट्रैवल करकर के बाइक पे इतना हैक्टिक हो गया है पुरा बॉडी पाइंट कर रहा है कि मुझे ब्लॉग करने का अंदर से इक्छा नहीं कर रहा है कुछ बोलने का विखॉज पुरा बॉडी यार्ट कि हम दर्द कर रहा है पुरा सरीड बस यहां पर आया हूं थोड़ा सुकून का पल बिताने के लिए हम सांती यहां पर रोड पर ट्रैपिक भी नहीं है तो गैस मसूरी में अभी इतने ज़ा कंस्ट्रक्शन हो रहे हैं और पुराने घर पी आप देख सकते हैं कितने पुराने पुराने घर हैं इस चल रहा है उपर की तरफ और फिलाल इस टाइम में मसूरी में रोड पर पहुत सारे पाइपलाइन डल रहे हैं जिस बैसे जाम लगे रहते हैं इस साइड के वाकिंग पर अच्छा है तो गैज यह खुपसूरत सा मसूरी भी हुए हमारे प्रॉपरटी को आपने कई बार मैं आया हूं मेरे पिछले ब्लॉग में भी देखा होगा आपने और आज का लंच शुरूंज बाई कहां के सुरूंज बाई यह सुरूंज बाई सेफ है हमारे हलो हलो बोलिये तो इन्हों ने अपने अपने पसंद का एटम बना है हम लोग खिलाने के लिए काथी रोलोर चिकन तो हम लोग खाने वालने बहुत अच्छा सेट अप लगाया भाई थेंक्यू और इस कुदरसन भाई भी है हाई इतना खुपसूरत भीव के स बढ़े है वाउ बाई यह काथी रोल है वाउ एंड ग्रेवी चिकन इसमें भी काथी रोल है एंड राइस वाउ एक तो तफिर घर ले जाओ ना गाईस हम लोग अभी तूटने वाले घाने पर और इस ब्लॉक को साइद महीं पैंट करूँगा प्रूग एक एक तो तफिर इतना हैवी हो जागा ना भाइये बाउक बहुत लंबा हो जाता है ना तो गॉचिक्ण वोचिंग मिलते नेक्स ब्लॉग में कल मेभी फिर से मेरी सिकेस जाओँगा देखता हूँ कल का क्या प्लान होता है फिर आपको ब्लॉग मिली जागा कल कर है तो तो आज एक टेक केर थैंक यू